नमस्कार, न्यूज़ पीआर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं श्वेता मिश्रा। बिहार में डॉक्टर्स की नौकरी की चाह रखने वाले युवाओं के लिए एक सुनहरा मौका है। आपको बताते चले कि बिहार स्वास्थ्य विभाग ने 207 पदों पर बम्पर वैकेंसी निकाली है। अब इस वैकेंसी पर आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं और कौन सी आखिरी तारीख है इसे अप्लाई करने का, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और साथ ही कैसे लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। बिहार में डॉक्टर के पद पर नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए बहुत अच्छा मौका सामने आया है। बिहार स्वास्थ्य विभाग state health society की ओर से स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पदों पर बम्पर वैकेंसी जारी हुई है। ऐसे में जो उम्मीदवार इन पदों पर आवेदन करना चाहते हैं उन्हें एसएचएसबी बिहार की official website state health society Bihar dot O R G पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। और बिहार स्वास्थ्य विभाग में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए जारी इस वैकेंसी के माध्यम से कुल 207 पदों पर भर्तियां की जाएगी। बता दें कि इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया 8 फरवरी 2022 से ही शुरू हो गई है और सभी सीटों के लिए ऑनलाइन आवेदन ही स्वीकार किए जा रहे हैं। सरकारी विभाग में डॉक्टर के पद पर नौकरी पाने का यह बहुत शानदार मौका है। नेशनल हेल्थ मिशन की ओर से यह भर्ती प्रक्रिया आयोजित की जा रही है। इसमें बिहार स्वास्थ्य विभाग state health society में स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पद भरे जाएंगे। बता दें कि इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को 28 फरवरी 2022 तक का समय दिया गया है। वहीं फीस जमा करने की आखिरी तारीख भी यही है। ऐसे में उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि आवेदन करने से पहले वेबसाइट पर उपलब्ध नोटिफिकेशन को अच्छे से चेक करें। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार कुल 207 पदों पर भर्तियां की जाएगी। इसमें एमडी फिजिशियन के लिए कुल 70 सीटें निर्धारित की गई है और इसके अलावा ईएनटी सर्जन के लिए 41 सीटें और डर्मेटोलॉजिस्ट के लिए 35 सीटें और साइकियाट्रिस्ट के लिए 33 सीटें और 28 सीटों पर भर्ती की जाएगी। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों के पास संबंधित क्षेत्र में एमडी या एमएस की डिग्री मांगी गई है और योग्यता की पूरी जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। इन पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की उम्र न्यूनतम निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन अधिकतम 55 साल होनी चाहिए। उम्र की गणना 1 जनवरी 2022 के अनुसार की जाएगी और वहीं आरक्षण के दायरे में आने वाले उम्मीदवारों को नियम अनुसार अधिकतम आयु सीमा में छूट दिए जाने का प्रावधान है। इस वैकेंसी के आने के बाद बिहार के काफ़ी युवाओं को राहत मिलेगी। इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबर के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ पीआर। धन्यवाद।